अब हम जिस चीज़ की तरफ मूव करने वाले हैं वो है मैट्रिक्स, मैट्रिक्स या मैट्रिसेस, ठीक है। अब मैट्रिसेस क्या होते हैं, कालब, कालब क्या होते हैं उनके बारे में अभी हम देखते हैं, और मैथमेटिक्स जो इंशाल्लाह मैं अभी आज से ही स्टार्ट करवा रहा हूँ आपको, उसके अंदर भी ये चीज़ें हम बड़ी अच्छे तरीके से देखेंगे। If you go to the NumPy library जो मैंने आपको पहले बताया, तो creating matrix, matrices are like this. आप बेसिकली ये जो वैल्यूज़ हैं इनके अंदर वन डायमेंशनल अरे को तीन दफ़ा स्टैक कर देंगे तो वो आपकी एक ऐसी अरे बनेगी विच इज़ अ मैट्रिक्स, ठीक है। जो हम काम कर रहे हैं अभी तक वो सारा मैट्रिक्स ही है, लेकिन अब हम उसको बाकायदा मैट्रिसेस का नाम देंगे। क्यों, कैसे, किस वजह से, I will show you that one. अगर आप गौर करें यहाँ पे, यहाँ पे एक अरे है, ये दूसरी है और ये तीसरी है, तो ये थ्री बाय टू का मैट्रिक्स है और हर किसी के अंदर दो दो एलिमेंट्स हैं। तो ये कितना, कौन सा मैट्रिक हुआ, मैट्रिक्स हुआ, थ्री बाय टू का मैट्रिक्स हो गया। अब इसको अगर हम Python list of list to create a two D array या मैट्रिक्स जिसको हम बोलते हैं, वो numpy के अंदर हम शो करवा सकते हैं। अब तक जो हम डबल डायमेंशन या टू डायमेंशनल चीज़ों को देख रहे थे, that was actually working as matrix. तो मैट्रिक्स का नाम अब क्यों लेके आए हैं, क्योंकि अब आपको दिमाग में बैठ गया होगा कि टू डायमेंशनल अरे ये है जिसके साइडों पे दो ब्रैकेट है, वन डायमेंशनल अरे ये है। तो टू डायमेंशनल अरे यानी कि मैट्रिसेस कैसे बनते हैं और किस तरीके से यूटिलाइज किए जाते हैं, let's look into it. अगर हम कोई भी एक टू बाई थ्री का मैट्रिक्स बनाएं, so we can actually do this, do that in a way that we have this one two two three four four five and five six something like that. तो अगर मैं यहाँ पे बाकायदा मैट्रिक्स लिखूं, मैट्रिक्स और मैट्रिसेस, यहाँ पे हम देखते हैं, और इसके ऊपर मैं एक डबल लाइन लगा देता हूँ because I want to separate the previous code with this one. तो तीन दफ़ा लाइनें लगाने से ये सेपरेट हो जाता है। And now create a two by three matrix. तो हम numpy को यूज़ करते हुए टू बाई थ्री का कोई भी मैट्रिक्स बना सकते हैं और उसको प्रॉपर नाम दे सकते हैं। जैसे कि ये आपके सामने है, ये है टू बाई थ्री का, ठीक है। अब अगर गौर करें यहाँ पे जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, this one is three by two, ठीक है। अब इसका फर्क क्या है अभी आपको समझ आ जाएगा। थ्री बाई टू का मतलब क्या होता है, जब भी आप कोई मैट्रिक्स बनाते हैं, first you have to write the number of rows, bracket के अंदर रोज कॉमा कॉलम्स, ठीक है। अगर आप इस, इस तरीके से समझें तो रोज पहले आएंगे, कॉलम बाद में आएगा। अगर मैंने टू बाई थ्री का बोला है, so this will show two rows like this double dimension में, और फिर बाद में कॉलम्स। अब यहां पे अगर मैं ए लिखूं, so you can see two rows, one and two, and then three columns, this one and this one, ठीक है। ये एक कॉलम, ये दो कॉलम, ये तीसरा column. And this is how you can identify कि आपके पास रोज कितनी हैं और कॉलम्स कितने हैं। अब अगर इसी को मैं और भी ज़्यादा डायमेंशन के अंदर लेके जाना चाहूँ, फॉर एग्जाम्पल मैं चाहता हूँ create a matrix of big dimension, let's see, कितना बड़ा हम बना सकते हैं। सो, उसके लिए कोई भी एक हो सकता है zero by hundred by two. अगर आप गौर करें यहाँ पे हमने डायरेक्टली बना दिया कि हमारे पास ये मैट्रिक्स है, यहाँ पे हम ए रेंज यूज करके भी बना सकते हैं, यानी कि ज़ीरो से हंड्रेड तक जाना है और इसको दो के साथ आपने चेक करना है। लेट्स सी कि हमारे पास अब बी क्या आता है। मैं इसको बी के इक्वल रखता हूँ and it will give us a matrix और not. Let's see, I am not sure about that. और अगर आप गौर करें ये वन डायमेंशनल है, ठीक है, this is still one dimensional and ये मैट्रिक्स नहीं है। अगर मैं इसको जूम इन जूम आउट करके रन करता हूँ, यू विल सी कि हमारे पास ये जो नंबर्स हैं ये एक ही डायमेंशन के अंदर हैं, यानी कि ये एक ही एरे के अंदर हैं, सारे के सारे एक ही एरे के अंदर हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं अभी आपको समझाता हूँ कैसे। ए को अगर आप पहला इंडेक्स शो करें तो यहाँ पे आ रहे हैं तीन नंबर। अब अगर मैं बी का पहला इंडेक्स शो करूँगा तो यहाँ पे मेरे पास टू आएगा, यानी कि ये वाला। अगर मैं ज़ीरो करता हूँ तो ये मुझे देता है ज़ीरो। इसका मतलब है जब मेरे पास एक डिजिट आ रहा है, this is a kind of तुक्का थिंग कि आपके पास जो अरे है वो सिंपल वन डायमेंशन है। अब इसको मैं रीशेप करता हूँ, B dot B is equal to B dot, या बल्कि हम यहाँ पे भी कर सकते हैं, मैं यहीं पे, अ, फाइव बाई टेन की से शेप देते हैं यहीं पे। लेट्स सी हमारे पास क्या बनता है। No, it's not working, this is reshape, shape का नहीं है इसके अंदर, रीशेप का भी नहीं है। I was just trying to find a way out, नहीं होता, चलो दूसरा तरीका सही। हमारे पास कौन सा ख़त्म हो गया, yes we have another way by the way. तो यहीं पे मैं डॉट रीशेप करता हूँ, डॉट रीशेप, और इसको मैं डिवाइड कर देता हूँ फाइव बाई टेन से। And now you will see कि हमारे पास पांच रोज हैं क्योंकि I said five by ten. अगर मैं यहाँ पे टेन बाई फाइव करता तो मेरे पास क्या होता, कुछ डिफरेंट होता। बाय द वे मैं सारे ऊपर से पहले रन करूंगा and then we will run this. तो अब हमारे पास अगर आप गौर करें ये टेन बाई फाइव का है, तो अगर फाइव बाई टेन का करना होता then I can do that like this. ये मेरे पास फाइव बाई टेन का है, तो ये मेरे पास एक मैट्रिक्स बन गया फाइव बाई टेन का। So you can actually create different kind of matrix. अगर मैं चाहूँ तो ये इसी को हज़ार पे ले जाऊँ और इधर भी मुझे एक सौ बाई पाँच का करना पड़ेगा या पचास बाई सौ का करना पड़ेगा, because we have to have the final length of that matrix. Now here we go. तो हमारे पास पचास बाई दस का आ गया। इसी को अगर आप पाँच बाई सौ का करना चाहें that's also possible. Here you go. So आप अपनी मर्जी से खेल के मैट्रिक्स को क्रिएट कर सकते हैं।
और मैट्रिक्स के साथ काम कर सकते हैं। अभी हमारे पास जब हम मैट्रिक्स की बात करते हैं, हमारे पास कुछ ऑपरेशंस भी होते हैं जिसके थ्रू हम मैट्रिक्स जो है उनको डिफाइन करते हैं, और उन्हीं ऑपरेशंस की बेस पे हम फाइंड भी कर सकते हैं और इंडेक्स को स्लाइस भी कर सकते हैं। से फॉर एग्जांपल मेरे पास जो मैट्रिक्स है यहाँ पे वो ये वाला ए वाला मैट्रिक्स है। मैं इसको थोड़ा सा, अ, बल्कि ये वाला जो कोड है मैं इसी को नीचे ले जाता हूँ ताकि मेरे पास जो छोटा है उसे ही मैं लिख सकूँ, बल्कि यहीं पे कर लेते हैं matrix of creating a matrix से सिंपल कर लेते हैं ज़ीरो टू हंड्रेड टू, इसको हम फाइव बाय, ये हमारे पास होगा five by ten, yes this one we can create a matrix like this. अब इस मैट्रिक्स को अगर स्लाइस करना है तो हम कैसे करेंगे? Slicing a matrix, let's see. अब मैट्रिक्स को स्लाइस करने के लिए आपको पता है कि आपको बताना पड़ेगा स्पेसिफिकली कि कहाँ से कहाँ तक। अब अगर आप गौर करें, ज़रा गौर से देखिएगा, ये हमारे पास है वन कोमा, अ, वन कॉलन थ्री। तो अगर आप गौर करें वन कॉलन थ्री कहाँ पे आ रहा है, वन है हमारी ये वाली, ठीक है, अगर आप गौर करें, और कॉलन थ्री उसमें से हमने ली है। कॉलन थ्री क्या है जी हमारे पास, अगर आप गौर करें यहाँ पे ये वाली वैल्यू वन हमारा, ये ज़ीरो होगी हमारी रोज, ये होगी वन, ये होगी टू, थ्री और फोर, ठीक है। तो हमारे पास टोटल ज़ीरो टू फोर इंडेक्स है। लेकिन अगर हम कॉलम की बात करें तो ये पहला कॉलम, ये दूसरा, ये तीसरा और ये चौथा, और चौथे का इंडेक्स बनता है थ्री, तो वन कॉलन थ्री यहाँ पे आ गया, सही है, जो हमारे पास ट्वेंटी सिक्स बनता है। अब थ्री कॉलन फाइव ये कैसे निकालना है हमने, three colon five, let's see हमारे पास किस तरीके से बनता है, और इसको दोबारा से देखते हैं। हो सकता है मैं गलत बता रहा हूँ, let me, uh, tell you one thing कि थ्री कॉलन फाइव देखते हैं। अब थ्री कॉलन फाइव हम कैसे देखेंगे वो भी हमने देखना है। तो अगर आप गौर करें क्या मैं सही बता रहा हूँ कि नहीं सही बता रहा, आपको समझ आ जाएगी कि यहाँ पे किस तरीके से हमारे पास डिफरेंट कॉलन आ रहे हैं। छब्बीस छियालीस है हमारे पास और अट्ठाईस अड़तालीस है। अगर आप गौर करें तो ये एक टू डायमेंशनल अरे है, हमने स्लाइसिंग की है वन कॉलन थ्री और थ्री कॉलन फाइव की। तो वन कॉलन थ्री का मतलब क्या है और थ्री कॉलन फाइव का मतलब क्या है? अगर हमारे पास वैल्यू ये वाली आ रही है, यानी कि हमारे पास आ रहा है छब्बीस और छियालीस, ये छब्बीस और छियालीस आ रहा है और यहाँ पे अट्ठाईस और अड़तालीस, यानी कि मैंने ये वाला हिस्सा क्रैक किया, ठीक है। तो अगर आप गौर करें हमारे पास वन का मतलब है ये वाली रो, कॉलन थ्री ये वाली चीज़, ठीक है। और हमने जो चीज़ बताई है, हमने ये बताया कि थ्री जो है यानी कि यहाँ तक हमारे पास जो है ये आएगा कॉलम थ्री तक, ठीक है। और जो हमारे पास 5 आएगा दूसरा कॉलम, यानी कि 3 हमारे पास ये है और 5 ये है, इसका मतलब 4 तक उसने देखना है। तो हमारे पास ये चार चीज़ें जो हैं हमारे पास फाइनल आएंगी, ठीक है। We have to count 0 1 2 3 4 5, 5 तक की बात हो रही है, यहाँ पे 1 से 3 तक की बात हो रही है। So we have to think in a careful manner. अगर मैं यहाँ पे 0 लिख दूं तो आप देखेंगे क्या होगा, हमारे पास 6 भी आ रहा है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे 0 से 4 लिख दूं तो हमारे पास लास्ट तक सारे के सारे आ रहे हैं, 6, 26, 46, 66 एंड 86 तक का मत, इसका मतलब है तक। अगर इसको मैं माइनस वन करूंगा तब भी यही आएगा। So you have to think about it कि आपने कौन सा हमारे पास वैल्यू रखनी है। अगर मैं सारे करता हूं तो मेरे पास ये आ गया। अब ये चीज़ तो हमें बता रही है रोज़, कि रोज़ आपकी यहां से स्टार्ट हो, ठीक है। लेकिन अगर मेरे पास यहां पे कॉलम डिफाइंड ना होता तो मेरे पास सारे के सारी रोज़ आ रही होती। जैसे मैंने डिफाइन किया कि कॉलम 3 से 5 यानी कि तीसरा और चौथा कॉलम आएगा, तो मेरे पास टोटली तीसरा और चौथा कॉलम प्रिंट हो गया, ठीक है। तो सिर्फ तीसरा और चौथा कॉलम मेरे पास आ गया, 6 8 26 28 46 48 66 68 86 88। तो ये मेरे पास तीसरा और चौथा कॉलम आ गया। 5 का मतलब है 5 तक, ठीक है, 5 से पहले तक। अब यहां पे अगर मैं कहूं कि 0 यानी कि पहली रो से स्टार्ट करो और तीसरी तक जाना है, तो मुझे यहां पे लिखना पड़ेगा 4। लुक, समझ आई बात की? और सॉरी ये 5 हो गया, 3 लिखना पड़ेगा, तो ये तीसरी तक चला जाएगा। सो हमने यहाँ पे, अ, जो है रेंज डिफाइन की रोज की और यहाँ पे कॉलम्स की। And this is how you can identify a set of matrix from the other matrix, ठीक है। तो हमारे पास ये कित कौन सा कॉलम आया, थ्री बाई टू का, and we slice a matrix of three by two, ठीक है। अब इसकी मिसाल मैं दोबारा आपको देने लगा हूं ताकि आपके माइंड में रहे। मैंने यहां पे कुछ नहीं लिखा, मैं इसको बी को इस तरह लिखता हूं तो वो कहता है कि इनवैलिड सिंटैक्स। मैं यहां पे कोमा लगा देता हूं, वो कहता है इनवैलिड सिंटैक्स। मैं क्या अच्छा यार ये लो सारी रोज ले लो, सारे कॉलम्स ले लो। समझ आ गई बात की? इस कोड का मतलब है सारी रोज वर्सेस सारे कॉलम, ठीक है। अब मैं बताने लगा हूं कि नहीं भाई सारी रोज नहीं, तुम ऐसा करो मुझे जो रो नंबर 0, 1 और 2 इंडेक्स वाली वो दे दो। मैं अगर 0 लिखता हूं तो यहां पे सिर्फ 0 इंडेक्स वाली आनी चाहिए अनटिल एंड, 0 से एंड। लेकिन जैसे मैं यहां पे 3 लिखता हूं उसने मुझे सिर्फ और सिर्फ 0 1 2 दे दिया, 0 1 एंड 2 दे दिया। तो ये रोज की रेंज हो गई। अब मैंने कॉलम की रेंज को स्लाइस करना है, वो कैसे करेंगे? मैं यहां पे कहता हूं कि यार मुझे जो कॉलम चाहिए ना वो ये वाला चाहिए जिसका इंडेक्स है 0 1 2 3, इसका इंडेक्स है 3।
और मुझे ये भी चाहिए फोर भी, लेकिन जैसे मैं फोर लिखता हूँ वो मुझे सिर्फ एक ही देता है। इसका मतलब है कि मुझे यहाँ पे फाइव लिखना है, तब मेरे पास दो आएगा। So this is how you can slice a matrix of three by two, ठीक है। तो इसका इस तरीके से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पहले रोज होती हैं फिर कॉलम्स होते हैं, and this is how you can slice a matrix. और मैट्रिक्स को स्लाइस करके आप अच्छे तरीके से कोई भी वैल्यू एक डिफाइन कर सकते हैं। ये आपका पूरा डेटा है एक मैट्रिक्स का। डेटा के अंदर जीरो वन अगर करेंगे तो ये आ जाएगा, वन टू थ्री करेंगे तो ये आ जाएगा, जीरो टू कॉमा जीरो करेंगे तो आपके पास इस तरीके से आ जाएगा। क्योंकि हम रेंज बता रहे हैं तो हमारे पास इस तरीके से सारी की सारी वैल्यूज़ आ रही हैं। तो हम स्टार्ट जैसे भी करते हैं हमें उसके अंदर वैल्यूज़ देनी पड़ती हैं यूजिंग कॉलन कॉलन। तो ये हमारे पास इतना हिस्सा रोज़ का होता है फ्रॉम टू, इतना हिस्सा कॉलम का फ्रॉम टू, ये कॉमा सेंटर में होता है। And this is how you can slice a matrix. Hopefully आपको समझ आ गई होगी। अब बात करते हैं इस बी का, यानी कि ये जो बी है मेरे पास इसको मैंने अपडेट कर दिया, अ, तो इस तरीके से अगर मैं अपडेट करता हूँ तो इस तरीके से हो जाएगा, but I don't do this updation, uh, update, मैं इसको सी रहने देता हूँ क्योंकि now I want to show you something else. अब अगर आप गौर करें, मैंने यहाँ में से इसकी मैक्सिमम वैल्यू निकाल ली, ये पूरा मैट्रिक्स है, इसकी मैक्सिमम वैल्यू निकाल ली। सेम वो पांडास की तरीकेकार, पी डॉट मैक्स लें जनाब अठानवे, पी डॉट मैक्स अठानवे आ गई। मिनिमम भी आप ऐसे निकाल सकते हैं, ये मिनिमम आ गई, बी डॉट मैक्स आई थी मैक्सिमम, ये मिनिमम नीचे होगी। अब मैं इसका सम भी निकाल सकता हूँ, बी डॉट सम, लें जनाब पूरे मैट्रिक्स का सम आ गया। कैसे हुआ है वो जो मैथमेटिक्स में कैलकुलेशन होती है उसकी बेस पे हो रहा है, ठीक है। And this is how you can calculate a lot of other things. आपका प्रॉपर हर पूरे के पूरा मैट्रिक्स किस तरीके से मैक्सिमम बता रहा है वो भी आ रहा है, मिनिमम बता रहा है वो भी आ रहा है, इन सभी को जमा करके क्या आ रहा है वो भी आ रहा है। फॉर एग्जाम्पल एक दो तीन तीन छः चार दस पाँच पंद्रह छः इक्कीस, ये इस तरीके से इक्कीस आ गया। So you can have a look on that कि आपके पास किस तरीके से जो मैक्सिमम वैल्यू है वो आ रही है। आप अब इन तीनों को ऐसे ही नहीं, आप ये भी बता सकते हैं कि कॉलम में मैक्सिमम देखना है कि रोज में मैक्सिमम देखना है। For example something like this, अगर आप एक्सिस जीरो लिखेंगे तो आपके पास डिफरेंट जो मैक्सिमम वैल्यू है वो ऊपर से नीचे आएगी। अगर आप डॉट मैक्स लिखेंगे, एक्सिस वन कर देंगे तो उसमें आपके पास वैल्यूज आ जाएगी। से फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिखता हूँ B dot min axis is equal to zero, तो ये मेरे पास हर एक, अगर आप गौर करें axis is equal to zero का मतलब है कि मेरे पास जो वैल्यूज़ हैं वो ज़ीरो की हमने निकाल दी हैं, हमारे पास वन की आ रही हैं, यानी कि हमारे पास जो वैल्यूज़ हैं वो कॉलम की आ रही हैं। अगर आप गौर करें इसका ज़ीरो का मतलब ये नहीं है कि हमने कॉलम को शो करना है, इसका मतलब आप इस तरीके से समझें कि एक्सिस ज़ीरो पे जो हमारे पास वैल्यू है, फॉर एग्जाम्पल जो हमारे पास वैल्यूज़ आ रही है ना वो बेसिकली हमारा इस तरीके से देखा जाएगा और उसमें मैक्सिमम वैल्यू आएगी या मिनिमम वैल्यू आएगी। I will show you again.
अब आप अगर गौर करें, एक्सिस ज़ीरो का मतलब है कि यहाँ पे हमारे पास मिनिमम वैल्यू कैसे है। से फॉर एग्जांपल ये पूरा ज़ीरो ट्वेंटी फोर्टी सिक्सटी एटी ये पूरा कॉलम है, हमने इसमें से मिनिमम देखनी है, तो वो कौन सी है, ज़ीरो। ठीक है, हम लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं लेकिन क्वांटिटी हम ऊपर से नीचे देख रहे हैं। तो आप इसको मद्देनज़र ऐसे रख सकते हैं कि जब ज़ीरो बताना है तो यहाँ पे उल्ट हो जाएगा पांडा से, और हम यहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू इस तरीके से देख, मिनिमम इस तरीके से देख रहे हैं। यहाँ पे हमारे पास आ जाएगी कॉलम की, तो ये हम रोज़ की देख रहे हैं और ये हमारे पास कॉलम की। बेसिकली ऊपर से नीचे जब हमारे पास मिनिमम वैल्यू आ रही है तो ये ज़ीरो आएगा, राइट टू लेफ्ट आएगा तो वन आ जाएगा। ठीक है, मैं इसको दोबारा से आपको बता देता हूँ जो हमारे पास एक्सिस की मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू है। मैं यहाँ पे बी को लिखता हूँ, अब गौर कीजिएगा। जैसे मैंने बी की मैक्सिमम वैल्यू लिखना चाही तो मेरे पास वो आई है कि अठानवे है, टोटल ओवरऑल मैट्रिक्स के अंदर अठानवे बी की मैक्सिमम वैल्यू है। लेकिन मैं चाहता हूं कि मैक्सिमम वैल्यू आए बट ओनली फॉर कॉलम्स, तो उसके लिए मैं यहां पे एक्सिस इक्वल टू ज़ीरो लिखूंगा, only for columns. Let's see now. अब आप अगर गौर करें, पहले कॉलम की अस्सी है, दूसरे की बयासी है, तीसरे की चौरासी है, चौथे की छियासी है, एंड कॉलम वाइज हम जा रहे हैं। जैसे मैं कहता हूं बी डॉट मैक्स आए मेरे पास बट ओनली फॉर रोज, तो मैं x is equal to one कर दूंगा। This is only for rows. Now you will see अठारह, अड़तीस, अठावन, अठहत्तर, अठानवे, यानी कि इसमें सबसे मैक्सिमम क्या है, ये वाली। ठीक है, ये, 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 ये एंड ये, सही है। तो आप ये रूल बना लें कि यहाँ पे एक्सिस ज़ीरो का मतलब है कॉलम्स, एक्सिस वन का मतलब है रोज। अब लेकिन एक बात ध्यान में रखें कि जब हमारे पास कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है वो किस डायरेक्शन में हो रहा है हम वो देखते हैं। जब मैंने ज़ीरो यहाँ पे लिखा तो हमारा ऑपरेशन परफॉर्म कैसे हुआ, सारी रोज में पहले कॉलम के अंदर मिनिमम क्या है, सॉरी मैक्सिमम क्या है, तो वो रोज का ऑपरेशन था। ठीक है, अगर आप गौर करें पहली रो, दूसरी रो, तीसरी रो, चौथी रो, पांचवी रो, इस वजह से हमने एक्सिस ज़ीरो लिखा। ऑपरेशन रोज का हुआ लेकिन हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो कॉलम की सबसे मैक्सिमम आएगी, सही है। एंड सेम हियर, जब हम वन लिख रहे हैं तो आपके पास ऑपरेशन हो रहा है कॉलम वाइज। ठीक है, तो आप इसको अगर गौर करें आपके पास इस तरीके से वैल्यू आ जाती है। सो, सिर्फ इसको एक दफ़ा समझने की ज़रूरत है, you can actually see it in closely जब आप खुद से परफॉर्म करेंगे। And this is how you can perform some kind of operations on different axis. और आप मैट्रिक्स को भी रिफाइन कर सकते हैं और डिफरेंट किस्म के मैट्रिक्स जो हैं वो भी बना सकते हैं। बट I won't say कि आपको, अ, ये मैट्रिक्स जो हैं वो सारे के सारे आना अभी के लिए ज़रूरी हैं। लेकिन ऑन दी अदर साइड आप इसी मैट्रिक्स के अंदर एडिशन भी कर सकते हैं और डिलीशन भी कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे एक मैट्रिक्स बनाऊँ, फॉर एग्जांपल, अ, मैं यहाँ पे कहता हूँ M is equal to N P dot array a range, मैं इसको कह देता हूँ ज़ीरो कॉमा दस कॉमा टू और डॉट रीशेप अगर मैं इसको करूँ फाइव बाय वन कर देता हूँ और ये मेरे पास एम आ जाता है कुछ इस तरीके से, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसको बल्कि ट्वेंटी करता हूँ तो फाइव बाई टू हो जाएगा मेरा ये वाला। ये मैंने एक मैट्रिक्स बनाया। अब एक और एक रो ऐड करना चाह रहा हूँ मैं नीचे, यानी कि एक नई वन रो ऐड करनी, तो मैं कैसे करूँगा, वन एम और कोई भी रो जो है उसको मैं यहाँ पे उसका नाम दे के उसको यहाँ पे लिख दूंगा। से फॉर एग्जांपल मैं प्लस करता हूँ एन पी डॉट एरे और इसके अंदर मैं कोई भी वैल्यू लिख देता हूँ। मैं कहता हूँ जनाब ये होनी चाहिए से फॉर एग्जांपल बीस कॉमा बाईस। अब आप गौर कीजिएगा, ये देखें आपके पास यहाँ पे अब एडिशन जो हुई है वो बेसिकली हर किसी के अंदर बीस और बाईस ऐड हो गया है, यहाँ पे अगर गौर करें। लेकिन ऑन दी अदर साइड अगर आप यहाँ पे गौर करें तो आपके पास जो भी वैल्यू हो मैट्रिक्स के अंदर वो सारी की सारी उसके अंदर जमा हो जाएगी। ऑन दी अदर साइड अगर आपने इसको एन पी डॉट अरे को एक नीचे लिखना है then you have to use V stack and H stack, ठीक है। तो ये दो चीज़ें याद रखिएगा, जमा का मतलब यहाँ पे इस पूरे के साथ ऑपरेशन होना है। जब आप मैट्रिक्स को दो से मल्टीप्लाई करते हैं तो सारे का सारा मैट्रिक्स मल्टीप्लाई होता है, नॉट ओनली वन वैल्यू और टू वैल्यू, ना ही वो बीस और बाईस नीचे आ जाएगी, ये बेसिकली बीच में जमा हो रही है। और अगर मैं चाहूँ इसी के अंदर एम के अंदर फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिखता हूँ V stack, let me see if I can do that, बल्कि N P dot V stack, V stack लिखने के बाद मैं यहाँ पे एम लिख देता हूँ और बीस बाईस को बीच में ऐड करता हूँ, बल्कि अभी बीस बाईस नहीं होगी, अभी अड़तीस और नहीं बयालीस और चौवालीस हो जाती है। Just I am just adding. अब चेक करें आपके पास ये अब बी के अंदर बयालीस और चवालीस को मैंने स्टैक कर दिया। So there are two differences, add का मतलब है उसका ऐड होना और इसका मतलब है उसका स्टैक होना। ऑन दी अदर साइड अगर आप यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन यूज़ करेंगे तो ये पूरे का पूरा मैट्रिक्स मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। अगर आप इसको डिवीजन यूज़ करेंगे तो पूरा का पूरा मैट्रिक्स डिवाइड हो जाएगा। अगर आप यहाँ पे रिमाइंडर यूज़ करेंगे, लेट्स सी क्या होता है, तो आपके पास कुछ इस तरीके से आंसर आएगा जिसका कुछ भी नहीं बनता। सिंपली मैं अब यहाँ पे कितने ऑपरेशंस यहाँ पे अप्लाई कर सकता हूँ, डिवीजन हो गया, माइनस किया मैंने तो वो सारी की सारी माइनस हो गई। तो मैट्रिक्स के जो ऑपरेशन है वो सारे के सारे यहाँ पे आप लगा सकते हैं। How to put different kind of matrix operation, इनको अगर आप देखें तो आप बेशुमार मैट्रिक्स के ऑपरेशन जो है वो यूज़ कर सकते हैं, जिसमें मल्टीप्लिकेशन है, एडिशन है, सब्ट्रैक्शन है और मैट्रिक्स की प्रोडक्ट है। दो मैट्रिक्स को कैसे मल्टीप्लाई किया जाता है, you can also do that by just multiplying this. और बेसिकली ये जो मल्टीप्लिकेशन है, product of two matrix is very important to learn how you will work in machine learning, ख़ासतौर पे कंप्यूटर विजन। ठीक हो गया। अब यहाँ पे यूनिक आइटम्स भी आप निकाल सकते हैं and there are many other operations. और मैंने आपको पहले भी सजेस्ट किया था कि आप ये वाली गाइड को ज़रूर देखें। आपने जब यूनिक आइटम निकालनी है वो भी आप देख सकते हैं, और यूनिक आइटम्स के साथ साथ you can also see a lot of other things. ठीक है, रिवर्स भी कर सकते हैं कि एरे को आप सिंपली रिवर्स एरे करेंगे तो फ्लिप हो जाएगी। फॉर एग्जांपल ये एक अच्छा बड़ा कमाल का एक फंक्शन है, ये मेरे पास बी है, ठीक है, अगर आप गौर करें ये बी है मेरे पास, अगर बी डॉट फ्लिप करता हूँ मैं, that was N P dot flip, N P dot flip, और इसके अंदर आप बी को रख देते हैं, ये चेक करें आपका पूरे का पूरा मैट्रिक्स उल्ट हो गया। ठीक है, पंजाबी च कहते मूधा हो गया, वैसे कहते हैं उल्ट हो गया, फ्लिप हो गया, फ्लिप का मतलब भी उल्टा हो गया, ये सीधा है ये उल्टा हो गया। ठीक है, तो इस तरीके से आप इसको चेक कर सकते हैं रिवर्स एरे किस, किस तरीके से बनानी है, जस्ट फ्लिप की कमांड यूज़ करके। और एन पी डॉट जब आप लगाएंगे आपको बेशुमार कमांड्स नज़र आएंगी। लुक यहाँ पे चेक कीजिएगा, एन पी मैंने डॉट लगाया है, ये सारी कमांड्स हैं, आप चेक करें बेशुमार कमांड्स हैं। ये लें, लुक इतनी ज़्यादा कमांड्स हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। और इन सभी को मल्टीप्लाई करके यूज़ करना, there are many things that you have to learn by time. ठीक है, और इसी के साथ मैं आज की जो हमारी numpy की बेसिक ट्रेनिंग है उसको यहीं पे रोकता हूँ। और बेसिकली यहीं पे हम इस numpy को इस वजह से रोक रहे हैं क्योंकि हमने अब आगे मूव करना है and then we will see कि ये किस तरीके से काम करती है numpy के डिफरेंट और चीज़ें। और इंशाल्लाह इस numpy की ट्रेनिंग को हम रोज़ाना की बेस पे जब हम कोई ना कोई काम कर रहे होंगे तो वहाँ पे numpy के डिफरेंट ऑपरेशंस आएंगे, तब हम यूटिलाइज़ करते जाएंगे। तो यहाँ पे मैं इसको रोकता हूँ। और numpy की आपने क्या प्रैक्टिस करनी मैंने आपको पहले भी बताया, मैं दोबारा से दिखा देता हूँ। आपने डायरेक्टली जाना है गूगल पे। पहले गूगल पे जाने के बाद जो टास्क है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट टास्क है, यहाँ पे लिखना है आपने numpy। numpy लिखने के बाद यहाँ पे जाना है, numpy पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने डॉक्यूमेंटेशन पे क्लिक करना है। डॉक्यूमेंटेशन पे क्लिक करने के बाद आपने थोड़ा वेट करना है क्योंकि मेरा नेट थोड़ा सा स्लो है, आपका थोड़ा कदरे तेज़ होगा। बट यहाँ पे क्लिक करने के बाद गेटिंग स्टार्टेड पे, और ये सारी गाइड आपने प्रैक्टिस भी करनी है, याद भी करनी है, रट्टा लगाएं, रट्टा लगाना है, जो भी करना है आप करें। ये वाली गाइड जो है गेटिंग स्टार्टेड क्विक गाइड, ठीक है, इसको आपने ज़रूर आ, काम पे लेके आना है। रीज़न ये है कि NumPy the absolute basics for beginners, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको ये नहीं आएगी आगे कोई भी काम नहीं आएगा। और NumPy is one of the important libraries अगर आप Data Science में आगे जाना चाहते हैं। फिर इसके बाद हमारे पास numpy के फंडामेंटल्स हैं जो हम बाद में करेंगे when we are going towards our other Machine Learning task, but for now we have to see only this one. इसके अलावा आपने एक और काम करना है, गूगल पे जाना है और डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, आपने codanics डॉट कॉम पे जाना है। codanics लिखने के बाद आपके पास codanics डॉट कॉम पहली वेबसाइट आ जाएगी। इसके ऊपर जाने के बाद आपने कोर्सेज पे जाना है। कोर्सेज पे जाने के बाद जो लोग आज फर्स्ट टाइम हमें सुन रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है पहले तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें, अगर नहीं किया हुआ तो यहाँ पे आपने क्लिक करना है, ठीक है। 6 months of AI and data science course, और ये हमारी वेबसाइट पे आप फ्रीली इनरोल कर सकते हैं, you don't need to pay anything. और ये सारे के सारा कंटेंट यहाँ पे पड़ा हुआ है। तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट ये है कि जो भी चीज़ हम यहाँ पे अपलोड करें वो सारी की सारी चीज़ों को आप देखते जाया करें और उनको समझते जाया करें। और रोज़ाना की बेस पे हम यहाँ पे ब्लॉग्स भी अब डालना स्टार्ट कर देंगे। सो प्लीज़ अगर आपने अभी तक ब्लॉग नहीं देखा तो ये हमारा जो प्लॉटली python tutorial का ब्लॉग है, इसके ऊपर आप जाके आज इस ब्लॉग को पढ़ेंगे भी और नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी अटेंडेंस मार्क करेंगे जितने भी लोगों ने आज, अ, जितने भी लोगों ने, अ, हमारी सारी क्लासेस ले ली हुई हैं। So you have to mark your attendance in the comment section here. ये तरीकाकार क्यों ज़रूरी है, इसकी रीज़न ये है कि एक तो आपको पढ़ने की आदत डालना, दूसरा आपको ये बताना कि you have to learn on fast pace, otherwise ये ट्रेन निकलती जा रही है और आप पीछे रहते जा रहे हैं। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा रुकता हूँ।